STEP-UP और Additional purchase में क्या अंतर होता है? हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं गोपी कृष्णा आपके अपने YouTube channel financial with Gopi Krishna में स्वागत करता हूं। आज हम चर्चा करेंगे, अपने YouTube परिवार के कई लोगों ने पूछा है प्रश्न कि STEP-UP SIP और Additional purchase में क्या अंतर होता है। तो पहले तो हम ये बात बताएंगे या स्पष्ट करेंगे कि STEP-UP क्या होता है और Additional purchase क्या होता है, ये कहाँ पे यूज किया जाता है और इसके क्या फ़ायदे हैं, इसके क्या नुकसान हैं, इस पे विस्तार से चर्चा की जाएगी। पहले देखिए, आप सभी लोगों ने SIP के नाम से अवश्य परिचित होंगे। म्यूचुअल फंड में जो SIP की जाती है उसमें ये दोनों चीज़ें आप यूज कर सकते हैं। Additional purchase क्या होता है, STEP-UP क्या होता है। STEP-UP का मतलब होता है जैसे स्टेप सीढ़ियाँ होती हैं, कदम होते हैं, उसी तरह से ये फैसिलिटी SIP के केस में यूज की जाती है कि यहाँ और यहाँ पे आप दो तरह से यूज कर सकते हैं इसको। SIP के विषय में सबको मालूम है, किसी के पास कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि SIP आपके लिए एक ऐसा माध्यम है जो कि म्यूचुअल फंड में आपके लिए वेल्थ क्रिएट करता है, म्यूचुअल फंड में आपके लिए वेल्थ क्रिएट करता है। यहाँ पे अपनी इच्छा अनुसार एक अमाउंट आप डिसाइड करते हैं और म्यूचुअल फंड की जिस कंपनी में चाहते हैं उसमें निवेश करते हैं, जो सेलेक्ट कर लेते हैं। डेट आप अपनी इच्छा अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं और कितने साल के लिए करना ये भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये आपके लिए ऑप्शनल भी है, आप चाहें तो फॉर्म मत भरें, उसमें प्री प्रिचुअल लिख दीजिए। तो इसका मतलब है यह है कि आप मैक्सिमम तीस साल तक चला सकते हैं, क्योंकि पहले प्री प्रिचुअल का मतलब होता है कि जब तक हम चाहेंगे दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल। लेकिन अब इसमें यह हुआ कि मैक्सिमम ओटीएम आपका तीस साल तक के लिए ही रजिस्टर्ड होगा, इसके बाद वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा। क्योंकि ऐसी कई लोगों के सामने दिक्कतें आती होंगी कि मान लीजिए उनकी एज पैंतालीस साल की थी, पचास साल की थी, उन्होंने अपना जो है ओटीएम रजिस्टर्ड कराया था SIP या इन सब चीज़ों के लिए, और पता चला कि जो है जब उनके पास इनकम नहीं है रिटायरमेंट के बाद, क्योंकि अगर जिसकी एज पचास साल है या पैंतालीस है, सेवेंटी फाइव ईयर्स या एट्टी ईयर्स में हो सकता है उसके पास अपने खर्च चलाने के लिए पैसे हों, और उस समय अगर मान लीजिए उसके पास, पास से पैसे डेबिट होंगे तो उसके सामने समस्या हो सकती है। तो मैक्सिमम तीस साल के लिए हो सकता है SIP में इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट तो आप जब तक चाहें तब तक कर सकते हैं, लेकिन ओटीएम रजिस्टर्ड मैक्सिमम तीस साल तक के लिए हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। अब SIP में आपको ये भी एक फैसिलिटी दी गई है कि आप चाहें तो स्टेप कर लें, यानी जैसे सीढ़ी नहीं चढ़ते, जीने चढ़ते हैं, उसी तरह से आप अपनी SIP में भी, क्योंकि हर एक व्यक्ति की हर साल जो है इनकम कुछ ना कुछ बढ़ती ही बढ़ती। तो यहाँ पे आप अपनी इच्छा अनुसार चाहें तो आप उसी टाइम ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं कि मेरी SIP को जब एक साल पूरा हो जाए, एक साल बारह महीने यानी कि बारह महीने मेरी SIP डेबिट हो जाए, तो अगले साल मेरी SIP जो है दस परसेंट के हिसाब से बढ़ जाए या पाँच परसेंट के हिसाब से बढ़ जाए, या जो है सौ रुपये अमाउंट भी फिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह से आपकी SIP बढ़नी शुरू हो जाएगी। जैसे मान लीजिए आपकी दस हज़ार रुपये की SIP चल रही किसी की, मिस्टर ए ने डिसाइड किया कि मेरी SIP में दस परसेंट का STEP-UP लगा दिया जाए, और मिस्टर बी ने डिसाइड किया कि मेरी SIP में सिर्फ जो है एक हज़ार रुपये का अमाउंट हर साल बढ़े। दोनों लोगों ने तीस तीस साल के लिए अपनी SIP की, थर्टी इयर्स के लिए। तो मिस्टर ए के सामने क्या समस्या हो सकती है? क्योंकि इन्होंने सोचा कि दस परसेंट बढ़ेगा यानी ग्यारह हज़ार, फिर बारह हज़ार होगा, दोनों सेम चीज़ है, लेकिन दोनों में अंतर है, परसेंटेज और अमाउंट दोनों में अंतर है। STEP-UP तो क्लियर हो गया कि आपकी SIP ऑटोमेटिक हर साल बढ़ती रहे, उसका अमाउंट बढ़ के डेबिट हो आपके बैंक अकाउंट से। इसको आप जो है अमाउंट के हिसाब से और परसेंटेज दोनों के हिसाब से कर सकते हैं। मान लीजिए जिसने दस हज़ार की SIP किया, एक हज़ार की अमाउंट मायने नहीं रखता, दस हज़ार रुपये की SIP की उन्होंने मिस्टर ए ने, इन्होंने ऑप्शन दे रखा है कि मेरी SIP दस परसेंट पर एनम बढ़ती रहे। पहले साल जब बारह महीने SIP इनकी डेबिट हो जाएगी, उसके अगले साल यानी तेरहवें महीने से दस हज़ार का दस परसेंट कितना हुआ, one thousand, one thousand S I P exceed हो जाएगी, यानी अब इनकी S I P eleven thousand के हिसाब से डेबिट होगी। और जब नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ कंप्लीट हो जाएंगे, यानी ट्वेंटी फोर मंथ्स कंप्लीट हो जाए हो गए हैं, ट्वेंटी फिफ्थ मंथ से जो है इनकी SIP फिर दस परसेंट के अमाउंट से बढ़ेगी। दस हज़ार का दस परसेंट नहीं, ग्यारह हज़ार का दस परसेंट, यानी एक हज़ार एक सौ रुपये से इनकी SIP बढ़ेगी जा करके। इस तरह से आप सोचिए लास्ट में इनकी SIP का अमाउंट क्या होगा, आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हो सकता प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अगर आप STEP-UP फैसिलिटी हटाना चाहते हैं तो आपको पहले अपनी SIP कैंसिल करनी होगी, फिर नई SIP रजिस्टर करनी होगी। और जिन्होंने सिर्फ अमाउंट दिया था कि एक हज़ार रुपये हर साल बढ़ती रहे, तो उनका पहले साल तो एक हज़ार बढ़ेगा एक साल कंप्लीट होने के बाद, यानी ग्यारह हज़ार हुई, और दूसरे साल जब कंप्लीट होगा तो बारह हज़ार रुपये होगी। इसी तरह एक एक हज़ार के मल्टीपल में इनकी SIP हर साल बढ़ती रहेगी। ये तो हो गया STEP-UP. लेकिन इसमें यह है कि आप जब STEP-UP नहीं चाहते तो आप अपनो, अपनी SIP बंद कर दें और नई SIP जो है रजिस्टर कर दें। एक ऑप्शन इसका यह है। और दूसरा ऑप्शन यह है कि STEP-UP नहीं लिया, लेकिन जब मेरे पास पैसा होगा हम अपनी SIP में क्या जो है परचेज कर सकते हैं अलग से। वर्तमान समय में कुछ फंड्स ने तो इसमें कैपिंग लगा रखी है, यानी Additional Purchase या फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं ले रहे हैं, सिर्फ SIP के द्वारा ही इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं। वहाँ तो आप Additional Purchase नहीं कर सकते किसी भी कंडीशन से। एडिशनल का मतलब हुआ कि आप अतिरिक्त मनी उसमें जो है ऐड कर दें, जोड़ दें। कि मान लीजिए आपकी दो साल SIP चल गई, आपके पास जो है बीस हज़ार रुपये कहीं से आ चुके हैं, आप चाहते हैं कि बीस हज़ार रुपये हम अपनी SIP में जमा कर दें, तो जिसमें कैपिंग लगी है उसमें तो नहीं कर सकते, और जिसमें कैपिंग नहीं है उसमें आप उसको जितनी बार चाहें उतनी बार कर सकते हैं, रोज चाहें रोज उसमें ऐड करते रहें। इसको बोलेंगे Additional Purchase. इसको एक और एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। मान लीजिए दस हज़ार रुपये की SIP चल रही और किसी के पास दस हज़ार रुपये नेक्स्ट मंथ आ गए एक्स्ट्रा, तो वो चाहे दस हज़ार रुपये उसमें परचेज कर सकते हैं, लेकिन उस फंड्स में कैपिंग ना लगी हो ये देखना होगा, और नहीं लगी तो आपने कर लिया। फिर आपको लगता है उसके नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट डे कि हमारे पास और पैसे आ गए या मार्केट डाउन हो चुकी है, हमको और परचेज करना चाहिए, आप कर सकते हैं। लेकिन STEP-UP में आपका जो अमाउंट फिक्स है वही, हाँ STEP-UP SIP में भी चाहें तो आप Additional Purchase कर सकते हैं, वहाँ किसी तरह की बाउंडेशन नहीं है। बाउंडेशन सिर्फ यही है कि उसमें जो है आपका कैपिंग ना लगी लगा हो कि Additional Purchase या S I one time investment ना ले रहे हो। अगर नहीं ले, ले रहे हैं वो लोग तो आप कर सकते हैं, इसी में किसी तरह की कोई समस्या नहीं आने वाली है। हाँ, कई लोग ये सोचते हैं कि मान लीजिए किसी के एक फोलियो में इन्वेस्टमेंट चल रहा है, मान लीजिए small cap या मल्टी कैप फ्लेक्सी कैप किसी एक तरह की स्कीम है, वो चाहते हैं कि हमारी इसी SIP में जो मेरा फोलियो, समझते हैं कि फोलियो में ही हम चाहते हैं इस फ्लेक्सी कैप में चला एक small cap में दस हज़ार रुपये की Additional Purchase कर लें या एक हज़ार की Additional Purchase कर लें। तो यहाँ पे देखिए आप अगर उसी फंड में करेंगे तब आपकी Additional Purchase होगी। अगर कोई दूसरा फंड परचेज कर रहे हैं, फोलियो भले ही सेम है, तो वो आपका Additional Purchase नहीं फ्रेश परचेज हो जाएगा। हाँ, जब आपके पास वो मान लीजिए फंड्स आ चुका है, उसमें जितनी बार आप चाहें उतनी बार Additional Purchase कर सकते हैं। इस तरह से हमने दोनों चीज़ें स्पष्ट की कि STEP-UP क्या होता है और Additional Purchase क्या होता है। STEP-UP का एक और नुकसान है, यहाँ पे आपके पास ये बहाना नहीं चलेगा कि मेरे पास पैसा नहीं है अकाउंट में इसलिए मेरी SIP जितने अमाउंट की थी उतने की ही चले। इसके लिए आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन होगा, एक ही रास्ता है कि आप अपनी पहले वाली SIP कैंसिल करें और उसके बाद अपनी दूसरी SIP रजिस्टर करें, आपका जो है पैस फिर इन्वेस्टमेंट होना शुरू हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी ऐसी समस्या भी आ जाती है, अभी तक खाली इंडस्ट्री में खाली एक फंड्स हुआ है कि जो इस समय SIP भी नहीं ले रहा है, वो है HDFC का डिफेंस फंड। इसमें आज के समय में न ये, ये तो जो है फ्रेश SIP ले रहे हैं और ना ही जो है वन टाइम इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं। वन टाइम तो इन्होंने जो है जब से फंड री ओपन हुआ तब से नहीं ले रहे हैं।
तो इस तरह के आने वाले टाइम पे हो सकता है कई फंड्स भी हो जाएं, तो इसलिए थोड़ा सतर्कता आपको बरतने की आवश्यकता रहेगी। और इन सभी चीज़ों के लिए आप चाहें तो किसी अच्छे वित्तीय सलाहकार की हेल्प भी ले सकते हैं। देखिए, हम SIP के विषय में बताते हैं, लेकिन कई लोगों के समस्या आती, कमेंट्स करते हैं कि मैं कर कैसे सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ, मैं सक्षम नहीं हूँ। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे फ़ोन करिए, मेरे ऑफिस में फ़ोन करिए, मेरे ऑफिस के द्वारा आपका इन्वेस्टमेंट कंप्लीट कराया जाएगा। जो लोग समस्या महसूस करते हैं, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।